गोजो तो वापस आ चुका है पर उसके सर में ये क्या है असल में फिजिकली गोजो आया है mentally is no more dark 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 let's start तो जूसु कैसन के chapter 261 के spoiler आ चुके हैं जिसमें हमें पता चला कि वले ही गोजो हमें दिखाए गया था पर real में वो गोजो नहीं है बलकि जब वो smoke हटा तो हमें पता चला कि असल में गोजो के सर में sticks थे उससे हमें पता चलता है कि ये केंजा को है मुझे ये point डग लगा था कि anime खतम केंजा को गोजो का body को take over कर चुका है मतलब कि मैं पहली बारे कि ऐसा anime देखने वाला हूँ जिसमें antagonist की जीत होगी पर शॉकिंग ली ऐसा नहीं है बलकि हमें पता लगता है कि सुकुन बोलता है कि मुझे पता नहीं था कि तुम यहां तक आ जाओगे औकुट्सू यूता येस यूता असल में यूता केंजा को का curse technique कर्च spirit meripolition का यूज करता है असल में हमें पता चलता है कि यूता मर नहीं वाला पर वो जिन्दा भी था तो रीका की वज़स है जिसके बाद यूता के पास कोई option नहीं होता देख अपना last hope को यूज करता है जो कि ये किन्जाकू का curse technique को copy करना इसका मतलब गोजो तो गोजो वही है पर उसके अंदर यूता का soul है वो भी श्रीप अच मिनित तक हमें flashback दिखाया जाता है तो मैं आपकी body को control कर लूँगा जिसमें गोजो बोलता है कि मरने के बाद तुम मेरी body के साथ जो चाहो वो कर सकते हो और वो तब देखा जाएगा जब मैं मरूँगा और इसी के साथ सारे hope, सारे theory, गोजो fanboy, गोजो fangirl all are end जब गोजो मर जाता है तब यूटा बोलता है कि मैं भी एक बार सुकुना की power को test करना चाहूंगा और उसके बाद यूटा मरने तक आ जाता है और finally वो चूच करता है कि मैं गोजो को body को take over करूंगा और इसी के साथ इस pussy cat ने तुमारे साथ फिर से खेल दिया और अब चीजे देखने वाली होंगी और तुम मुझे comment में जरूर बता देना कि गोजो का comeback तुम्हें चाहिए या नहीं मैं तुम्हें एक real last hope बताऊंगा गोजो का revive होने का तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं इस वीडियो को like करना है चैनल को subscribe करना है मेरा instagram account भी है वहाँ पर follow कर सकते हों मैं वहाँ पर भी update देता रहता हूं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए तेरा साइट